टाइटैनिक के डेटा सेट पे हमने छोटे छोटे tableau के साथ प्लॉट्स तो बहुत बना लिए, अब किसी बड़े डेटा सेट पे काम करते हैं ना, क्या ख्याल है आपका? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। और तुम सीख रहे हो ना, पक्की बात है। Let's jump into it. यहाँ पे स्क्रीन में आप देख सकते हैं हमने पिछले लेक्चर के अंदर ये प्लॉट बनाया था और इसको कलर भी किया था और हमने फ्लिप चार्ट करके भी देखा था, like this and this. Now we have to use a big data या थोड़ा सा बड़ा डेटा, क्योंकि टाइटैनिक का डेटा बिल्कुल छोटा सा आठ सौ इक्यानवे रोज़ हैं इसकी और बारह फील्ड्स हैं इसके अंदर, विच इज़ नॉट इनफ। ठीक है, नॉट इनफ का मतलब है कि which is not really a big data set. तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाके डेटा पे क्लिक करके न्यू डेटा सोर्स में लेके जाएंगे। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का जो हमारे पास डेटा है, I P E D S का डेटा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसे ओपन करेंगे और ये हमारे पास कुछ डेटा इस तरीके से ओपन हो जाएगा। जैसे हमारे पास ये डेटा आता है, हम यहाँ पे क्लिक करके इसे व्यू कर सकते हैं। तो ये पूरा डेटा सेट है, it's one of the biggest data sets I would say. एक सौ पैंतालीस फील्ड हैं और पंद्रह सौ चौंतीस रोज़ हैं, यानी कि ये एक डबल डायमेंशन या ट्रिपल डायमेंशन का डेटा है एज़ कंपेयर टू टाइटैनिक, यानी कि थोड़ा सा बड़ा डेटा है। और ये यूएस यूनिवर्सिटीज़ का डेटा है, कंट्री नेम में control of institution and some other data sets are there. ठीक है, तो इसके ऊपर ये डेटा सेट की सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। That's good. और इस डेटा सेट की एक खासियत ये भी है कि अगर डेफिनेशन पे क्लिक करें तो आपके पास हर एक की डेटा की डेफिनेशन आ जाएगी कि किस कॉलम का क्या मतलब है। नोट्स ऑन डेटा, ये हमें बताता है कि डेटा कहाँ से डाउनलोड हुआ है और किस तरीके से इस डेटा सेट का पूरे का पूरा वेरिएबल है। उन्होंने ये भी कहा है कि ये डेटा सेट बहुत ही क्लीन नहीं है, आपसे रिक्वेस्ट है कि ये इस डेटा सेट पे खुद इंस्पेक्शन करें और इस पर कोई स्ट्रेटेजिक डिसीजंस ना बनाएं। ठीक है, अब इसके बाद जो हमारे पास है वेरिएबल्स आ जाते हैं, तो यहाँ पे क्लिक करके मैं सारे वेरिएबल्स देख लेता हूँ कि किस वेरिएबल का क्या मतलब है। तो ये सारे वेरिएबल्स यानी कि जितने भी कॉलम्स हैं सभी की प्रॉपर्टीज़ बताई गई हैं, राइट। एंड then अब हम क्या करेंगे, जब भी किसी डेटा को हमने देखना होता है तो हम इस तरीके से इसे ओपन तो कर लेते हैं ऑब्वियसली, जैसे हमने पहले किया था, लेकिन जैसे मैं कोई शीट बनाता हूँ, यहाँ पे मैं एक शीट ऐड करता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे कि इस डेटा सेट को हम शो नहीं करवा पा रहे। यहाँ पे अगर मैं ऊपर ले जाऊँ आपको, टाइटैनिक पे क्लिक करता हूँ तो वो डेटा शो होता है, लेकिन I P E D S का, आई पिट्स का डेटा जो है वो यहाँ पे नहीं आता। उसकी मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न ये है कि जब आप डेटा सोर्सेज पे जाते हैं, आपने अपना डेटा सोर्स जो है वो भी कनेक्ट नहीं किया। कनेक्ट कैसे करना है, आप डेटा को यहाँ से उठाएंगे, उठा के ड्रैग करेंगे यहाँ पे। ये मैंने ड्रैग किया and now you can see कि tableau के अंदर हमारा डेटा जो है वो आ चुका है। And you can do the same thing, आप न्यूमेरिक और दूसरे कॉलम्स यहाँ से देख सकते हैं। I am not going into details कि किस तरीके से देख रहे हैं, जैसे मैंने पहले बताया था आपको, आप वैसे ही ये सारे के सारे जो कॉलम्स हैं वो देख सकते हैं। सेकेंडली, अब आप अगर शीट पे जाएंगे, शीट नंबर फोर पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका डेटा टाइटैनिक का भी कनेक्टेड है, I P D iPads का भी डेटा यहाँ पे कनेक्टेड है। सो, मेरे लिए ये दोनों डेटा सेट इंपॉर्टेंट है because we are creating plots based on this. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो आपके पास यहाँ पे जियोग्राफिकल डेटा भी है। अब इस पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये बेसिकली आपका जियोग्राफिकल डेटा है और ये इस तरीके से जियो डेटा कंट्री के नाम से आता है, फिफ्थ स्टेट कोड के नाम से आता है। तो कोई भी डेटा जिसका जिप कोड होगा, स्टेट कोड होगा या कंट्री का नाम होगा, that will look like this. अब इसके बाद हमारे पास आईडी नंबर और बाकी सारा कॉलम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेट एब्रीवेशन भी है, जिप कोड भी है, and there are many other things. तो ये सारे न्यूमेरिक वेरिएबल हैं। हमारे पास इतना बड़ा डेटा सेट आ गया है कि now we can work on the big data set. और इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ यहाँ पे। अब हमारा पहला काम क्या है, मैं चाहता हूँ कि किसी भी एक रिलीजियस एफिलिएशन की बेस पे किसी यूएस यूनिवर्सिटीज़ को देखा जाए, या मैं ये कहता हूँ कि नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन, अगर मैं यहाँ पे इसको रोज़ में लेके आऊँ तो आप देख सकते हैं कि फिल्टर एंड then add, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास तेरह सौ तिरपन मेंबर्स हैं। मैं ऐड ऑल करता हूँ, ये तेरह सौ तिरपन यूनिवर्सिटीज सारी की सारी आ गई हैं। इसने क्यों कहा था कि फिल्टर करो, you can actually filter this data based on something on any kind of location, ठीक है। तो मैंने ये कर दिया। अब इसके बाद हमारे पास जो न्यूमेरिक कॉलम है हम उसकी बेस पे देख सकते हैं कि हम इस डेटा को किस तरीके से प्लॉट करना चाहते हैं। ओके, तो हमारे पास एस्टिमेटेड अंडर ग्रेजुएट इनरोलमेंट कितनी है और फुल टाइम इनरोलमेंट एस्टिमेटेड कितनी है, and there are many other things, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ doctoral degree professional practice awarded. तो डॉक्टरल डिग्रीज कितने लोगों को दी गई हैं, रिसर्च या स्कॉलरशिप कितने लोगों को दिया गया, मैं यहाँ से उठाता हूँ, इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। And now you can see कि हमारे पास एक प्लॉट बन गया विच शोज अस के सारे के सारे डेटा सेट के अंदर हमारे पास डॉक्टरल डिग्रीज किस यूनिवर्सिटीज़ की ज़्यादा हैं, किसकी कम है, और bar plot हमें शो कर रहा है। ये तेरह सौ तिरपन यूनिवर्सिटीज़ का डेटा है। अब आपको पता है कि इतना बड़ा डेटा है, हमें कैसे पता चलेगा कि सबसे बड़ी कौन सी है, उससे छोटी कौन सी है यूनिवर्सिटी, उससे छोटी कौन सी है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। इसके लिए आपके पास एक फंक्शन अवेलेबल है। वो फंक्शन ये है कि आप यहाँ से चलते जाएँ चलते जाएँ और जो बड़ी बार है उसको कह देंगे ये सबसे अच्छी है। ऐसा ही है और नहीं भाई, ऐसे नहीं है। आप जूम आउट करेंगे, एक बटन दबाएंगे, यहाँ पे टॉप पे आपके सामने एक बटन आ रहा है सॉर्ट डिसेंडिंग ऑर्डर या असेंडिंग ऑर्डर। तो डिसेंडिंग ऑर्डर पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ, now you will see the bars like this. सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडा ने बेसिकली डॉक्टरल डिग्रीज जो हैं वो अवार्ड की हैं, बारह सौ बाईस। फिर नोवा साउदर्न यूनिवर्सिटी है, south eastern university and so on so forth. सबसे कम जो है वो नीचे को आती जाएंगी। And this is how you can actually filter the data based on number of degrees, ठीक है। ये सम है, सम टोटल है नंबर ऑफ डिग्रीज का। अगर आप एवरेज करें, ऑन एन एवरेज आपके पास ये वाली डिग्रीज हैं। तो इस तरीके से आप अपना डेटा जो है वो सेट कर सकते हैं। काउंट करना है तो इसका डिफरेंट होगा, काउंट एक ही होगा बेसिकली डॉक्टर डिग्री का, लेकिन सम को हम काउंट करेंगे यहाँ पे। So this is how you can actually look into the data set. अब आप कहते हैं कि हर किसी डेटा सेट को हम uh, यहाँ पे किसी एक लेवल ऑफ इंस्टीट्यूशन की बेस पे कलर करके देखते हैं। सॉरी, कलर करना था तो मैं यहाँ पे इसको उठा के कलर के ऊपर ड्रैग करूँगा। सो लेवल ऑफ इंस्टीट्यूशन को अगर देखा जाए तो हमारे पास यहाँ पे ऑल है या फोर और मोर ईयर्स है, तो हमारे पास कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं आ रहा है यहाँ पे, राइट। सो ये वाला पैरामीटर हमारे लिए ठीक नहीं है कलर्स के लिए। वी कैन, हाँ, रिलीजियस एफिलिएशन देख लेते हैं। तो बावन टोटल रिलीजन्स है, फिल्टर एंड then add. यहाँ से हम रिलीजन्स को ऐड कर लेते हैं। ऑब्वियसली हम यहाँ से देखेंगे कि कौन सा रिलीजन जो है उनका वो बेसिकली एप्लीकेबल है, और यहाँ पे अगर चेक करें ऑब्वियसली ज़्यादातर हमारे पास बैप्टिस्ट आ गया, अफ्रीकन आ गया, and there are many other religions. मैं सिर्फ वो उठाता हूँ क्योंकि सारी बात है डेटा जो है वो एक क्रिश्चियन कंट्री का है basically. So that's how you can actually plot this. तो आपके पास African Baptist and United Methodists, ये जो है रिलीजियस वाइज आपके पास डेटा आ गया, religion wise. So you can now see the different colours based on this religion, और आप इस तरीके से कलर्स भी कर सकते हैं। And this is how you can also do this ascending and descending order. So it's totally up to you कि आप किस तरीके से बड़े डेटा सेट को लेके आते हैं। एंड इस तरीके से आप किसी भी एक बड़े डेटा सेट को कनेक्ट करके उस पर डिफरेंट किस्म के प्लॉट सेट बना सकते हैं। और ये डेटा हमने ऑनलाइन tableau के सैम्पल डेटा सेट्स में से कलेक्ट किया है। Tableau कितनी किस्म का कितना बड़ा डेटा हैंडल कर सकता है, that's the question for today. Comment section में ज़रूर लिखिएगा और like share subscribe this video and the channel as well. इस कोर्स को दूसरों के साथ शेयर भी करें and hits thumb up. See you in the next one.